दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है हमारे channel long term shares LTS में। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि आपको प्रत्येक वीडियो की सूचना मिलती रहे। Pidilite इंडस्ट्री के बारे में आज हम बात करेंगे कि इसमें थोड़ी सी गिरावट आई है तो क्यों आई है, हम वो भी बात करेंगे, उनके नतीजे भी दिखाएंगे आपको। पहले जान लेते हैं, हालांकि मैंने इस पर डिटेल्ड वीडियो बनाया था पिछली दफ़ा, इनकी शुरुआत कब हुई थी, कैसे कब किस सन में इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। तो यहाँ पे पहले हम बात कर लेते हैं कि किस प्रकार के इनके ब्रांड हैं। ब्रांड देखिए, Fevicol, Fevicol Mister, Doctor Fixit, Fevikwik, Mseal, Fevistick, Fevicryl, Fevicryl, Hobby Ideas, इस प्रकार के इनके ब्रांड्स नेम हैं। और प्रोडक्ट सोल्यूशन है, सर्विसेज सोल्यूशन में जैसे कि इंडस्ट्रीज़ में कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं, textile and paper chemicals, industrial resins, leather chemicals, industrial adhesive, गोंद वगैरह, footwear adhesive, organics pigments and preparations, industrial bonding solutions, maintenance, repair and overhaul. तो फिलहाल आप भी इनके प्रोडक्ट्स, इनके एडवर्टीजमेंट बहुत अच्छे आते हैं, आप लोगों ने देखा होगा टीवी पे फेविकॉल वगैरह के, फेविक्विक के, है ना। तो ये कंपनी है और काफ़ी अच्छे इसके प्रोडक्ट हैं और market में काफ़ी अच्छी इनकी पकड़ भी है, कुछ मामलों में तो ये लीडर भी हैं। आइए जानते हैं, पहले हम नतीजे पे सीधे चलेंगे किस प्रकार के रहे क्वार्टर के। देखिए क्वार्टर, अगर क्वार्टर 1 से क्वार्टर 2 में हम कंपेयर करते हैं जून 19 से सितंबर 19 में, तो नेट सेल्स में थोड़ी सी गिरावट है 10.42% की क्वार्टर दर क्वार्टर, जहां पिछले क्वार्टर में थी 2016 करोड़ की, वहीं इस बार सिर्फ 1806 करोड़ की रह गई। इसी प्रकार से ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 17% का लॉस है और इंटरेस्ट भी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। नेट प्रॉफिट हालांकि यहाँ पे ठीक ठाक है, जैसे कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस क्वार्टर में 10% ज़्यादा की जो है अपसाइड है, लेकिन मार्जिन में यहाँ पे 1.62% के गिरावट है प्रॉफिट मार्जिन में। लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं, साल दर साल, तो अगेन यहाँ पे नेट सेल्स में यहाँ पे जंप है 2.81% की ईयर ऑन ईयर कंसोलिडेटेड हम लोग देख रहे हैं इनकम स्टेटमेंट। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में यहाँ पे भी 0.46% की जो है अपसाइड है। तो ईयर ऑन ईयर ठीक लग रहे हैं। और अगर देखते हैं इनका नेट प्रॉफिट, तो net profit again year on year भी इनका बढ़ा हुआ है 39.97%, काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट रहा है। लेकिन मार्जिन यहाँ पे, प्रॉफिट मार्जिन में यहाँ पे इनको जो है मामूली सी जो है पिछले साल के मुकाबले यहाँ पे नुकसान हो रहा है 0.48% के हिसाब से। और कुछ चीज़ें और हम जान लेते हैं, जैसे कि इसमें हो गया आपका प्राइस 1297 और साल का जो लो था 1046, हाई गया था 94, करीब करीब 1493, सॉरी 1493 के आसपास। और हाई से अभी जो ट्रेड कर रहा है फ़िलहाल 1297 के आसपास, तो बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है।
अगर हम एक वर्ष के रिटर्न देखते हैं तो 12% ज़्यादा के दे चुका है, 12.33% के, और 6 मंथ में 8.17% के आसपास। पी रेशियो 59 का है, अर्निंग पर शेयर 21 रुपये का, प्राइस टू बुक है 15.07। इस हिसाब से देखिए, जिस हिसाब से पी रेशियो है, प्राइस टू बुक है, अर्निंग पर शेयर है और डिलीवरी है, डिविडेंड पे करता है, तो थोड़ा सा नो डाउट कुछ इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो महंगी रहती हैं, जो महंगी मिलती ही हैं, उनके ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं, उनका ऐसा कारोबार होता है, लेकिन फंडामेंटली मैनेजमेंट वाइज इतनी ज़बरदस्त अच्छी होती है कि उन पर आंख मूंद के लोग निवेशक निवेश करते हैं, भले ही प्राइस कितना भी महंगा ना हो, कितना भी महंगा हो। तो ये सारी चीज़ें हमें देखनी चाहिए कि ज़रूरी नहीं कि सारा P ratio, price to earning ratio her industry पे लागू हो, ऐसा नहीं होता। लेकिन ओवरऑल जो अभी भी अगर हम वैल्यूएशन वाइज देखते हैं प्राइस, तो वेरी एक्सपेंसिव कैटेगरी में आता है, लेकिन लोगों ने ले रखा है और मुझे नहीं लगता कि इसमें बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि इनके नतीजे भी आने वाले क्वार्टर में अच्छे आने की उम्मीद है, क्योंकि इनके मैनेजमेंट ने कहा है कि आने वाले क्वार्टर में तो होता क्या है कि जिस प्रकार से इनका कारोबार है, कभी कभी रॉ मटेरियल महंगा हो जाता है तो भी इनको जो है प्रोडक्ट में प्राइस बढ़ानी पड़ती है, है ना, तो उस हिसाब से फिर इनको प्रॉफिट में नुकसान हो जाता है। हाँ, ये है कि अगर मान लीजिए इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स में प्राइस ज़्यादा बढ़ा दिया तो अगर रॉ मटेरियल सस्ता हो गया तो उनका वही मुनाफा हो जाता है आने वाले समय में। तो ये थोड़ी स्थिति ऐसी रहती है। एनीवेज, अगर हम प्रमोटर्स की कुछ स्थिति देख लें किस प्रकार के उनके शेयर पैटर्न है, और हम पहले चार्ट पे देख लेते हैं कि हाई कहाँ, हाई से देखिए 1493 सितंबर 24 की स्थिति थी, तो अभी फ़िलहाल ये 1297 के आसपास ट्रेड कर रहा है। ठीक है, अगर और नीचे गिरता है या थोड़ी सी और नीचे की ओर आता है तो ज़रूर आप थोड़े थोड़े शेयर्स खरीदते जाएं, अच्छी कंपनी है। market कैपिटल इसका 65,915 करोड़ का, और बुक वैल्यू तो हम देख ही चुके हैं ओवरऑल। फिलहाल हम आपको दिखाते हैं कि डिविडेंड कितना पे किया था इसने। थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे। डिविडेंड देखिए इसने 6 रुपये पर शेयर के हिसाब से इन्होंने पे किया था। और जो शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल के आ रही है देखिए प्रमोटर्स के पास है करीब 69.71% के, एक ज़बरदस्त होल्डिंग है और कोई भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है इसमें 11.1% ज़्यादा के। हालांकि पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस क्वार्टर में थोड़ी सी यहाँ पे होल्डिंग घटाई है, तो जाहिर सी बात है कि जो कुछ FIIs हैं वो भारतीय बाज़ारों से थोड़ा पैसा निकाल ही रहे हैं, अपने माल बेच ही रहे हैं, फिर भी इतना तो मामूली सी बात है। टोटल DIIs हैं 10.3 और बाकी म्यूचुअल फंड्स भी हैं इसमें और इंश्योरेंस कंपनियां भी हैं, रिटेल निवेशक भी हैं। तो एक शानदार कंपनी है और जिस प्रकार के इनके प्रोडक्ट है आने वाले समय में काफ़ी लंबे चलते रहेंगे। फिलहाल रिटर्न वाइज अगर हम देखते हैं कि किस प्रकार के रिटर्न इनके रहे हैं तो वो भी हम देख लेते हैं, 5 वर्षों के, 10 वर्षों के। पहले हम 3 वर्षों के और 5 वर्षों के देख लेते हैं।
3 वर्षों में निकल के आ रहे हैं 114% के रिटर्न और 60 मंथ्स में निकल के आ रहे हैं यहाँ पे 194% के आसपास के रिटर्न है। लेकिन 10 वर्षों में इन्होंने दिया है करीब 1312% आज की रेट में। आज है 24 नवंबर 2019। तो अगर आज की डेट में हम इनके 10 सालों के रिटर्न देखते हैं कि या 10 वर्ष पूर्व किसी ने पैसे अगर इसमें निवेश किया होता तो उनको करीब करीब 1300 के आसपास रिटर्न मिल रहे हैं। तो मल्टीबैगर भी अगर कह लें कि 10 सालों में अगर आपका पैसा 13 गुना कर दिया है तो ये बड़ी बात नहीं, बहुत अच्छी बात है। एक मल्टीबैगर स्टॉक है और इतनी बड़ी इंडस्ट्री जिनमें लो रिस्क और हाई रिटर्न की उम्मीद रहती है। चलिए फ्रेंड्स, यहीं पे हम वीडियो अपना वाइंड अप करेंगे। मिलते हैं जल्द एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching this video.